एक ऐसी फिल्म के बारे में बताऊं जो आप सपने में देखने वाले हो। ऐसा डर जिसके बाद हमेशा नींद खुलती है और आप शुक्र मनाते हो सिर्फ सपना था। एक हजारों साल पुराने महल की कहानी है जिसका राजा था एक shaitaan जादूगर। इसको शक्ति मिली खुद भगवान से, जिनको सालों की तपस्या करके इसने धरती पे प्रकट किया। जादूगर की सबसे बड़ी ताकत एक जिन जिसको इसने अपने वश में कर लिया। अब कहानी पास्ट से प्रेजेंट में चलती है जब इस महल में एक रास्ता भटका हुआ मेहमान आता है। शुरुआत में सब बढ़िया, पेट भरने को खाना और रात में शराब, नाचना गाना। लेकिन कहानी में ट्विस्ट आता है जब मेहमान को एक डरावना सपना आता है। सपने में एक कमरा, कमरे में एक जिन, इससे पहले कि भाग जाओ दोनों पैरों में बंधी है एक लोहे की चेन। आंखें खुलते ही जान बचा के महल से भागता है तो खुद को लाशों के बीच कब्रिस्तान में पाता है। आजादी का सिर्फ एक रास्ता, चौपड़ का खेल, महल के नए राजा को हरा दो और अपनी जिंदगी जी लो। नया राजा, इसके बारे में बताना तो भूल ही गई, यकीन करोगे उम्र पूरी हजार साल, शक्ल इंसान, पहचान shaitaan. कैसे हुई कहानी की एंडिंग खुद देखो, पता लगाओ। नाम है bramayugam, रिव्यू मेरे चैनल पे मिलेगा।